नमस्कार, मैं स्वाति और आप देखना शुरू कर चुके हैं Vindhya Times. रेल यात्रियों के लिए बड़ी खबर है। बता दें कि यात्रियों की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए पश्चिम मध्य रेलवे से दो जोड़ी स्पेशल ट्रेनों की सेवा अवधि को दिसंबर तक बढ़ाने का फैसला लिया गया है। यात्री इन स्पेशल ट्रेनों की बढ़ी हुई अवधि का लाभ 24 सितंबर से किसी भी कंप्यूटरीकृत आरक्षण केंद्र या ऑनलाइन आईआरसीटीसी वेबसाइट से ले सकते हैं। दरअसल मध्य रेलवे के पुणे मंडल में दौंड मनमाड खंड के दोहरीकरण परियोजना के संबंध में रेलवे प्रशासन द्वारा राहुरी पधेगांव स्टेशनों पर प्री एनआई और एनआई नॉन इंटरलॉकिंग कामों के लिए यातायात और पावर ब्लॉक संचालित किया जाएगा। इस कार्य के दौरान पश्चिम मध्य रेलवे से प्रारंभ और समाप्त होने वाली अन्य ट्रेनों को भी रद्द कर किया गया है। तो आइए जानते हैं कि जबलपुर पुणे साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन कब बंद रहेगी और कब शुरू होगी। बता दें कि जबलपुर से रवाना होने वाली ट्रेन संख्या शून्य दो एक तीन दो जबलपुर पुणे साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन दिनांक 22 सितंबर को रद्द रहेगी। वहीं पुणे से रवाना होने वाली ट्रेन संख्या शून्य दो एक तीन एक पुणे जबलपुर साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन दिनांक 23 सितंबर को रद्द रहेगी। ट्रेन संख्या शून्य दो एक तीन दो जबलपुर पुणे साप्ताहिक स्पेशल जो दिनांक 6 अक्टूबर तक नोटिफाइड थी, वो अब दिनांक 29 दिसंबर तक चलेगी। ट्रेन संख्या शून्य दो एक तीन एक पुणे जबलपुर साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन जो दिनांक 7 अक्टूबर तक अधिसूचित थी, अब दिनांक 30 दिसंबर तक चलेगी। ट्रेन संख्या शून्य दो एक आठ सात रीवा सीएसएमटी साप्ताहिक स्पेशल जो दिनांक 3 अक्टूबर तक नोटिफाइड थी, अब दिनांक 26 दिसंबर तक चलेगी। ट्रेन संख्या शून्य दो एक आठ आठ सीएसएमटी रीवा साप्ताहिक स्पेशल जो दिनांक 4 अक्टूबर तक अधिसूचित थी, अब दिनांक 27 दिसंबर तक चलेगी। बता दें कि ट्रेनों के समय, कोच कंपोजिशन और ठहराव में कोई बदलाव नहीं किया गया है। बहुत बहुत धन्यवाद।